क्या आप जानते हैं aishwarya rai से जुड़े ये सच? aishwarya rai के जुड़े सच की लिस्ट इतनी लंबी है जिसे जानकर आप भी हैरान हो जाएंगे। क्या कामयाबी की शोध में aishwarya ने की इतने लोगों की रातें रंगीन की? तो जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। aishwarya बतौर मॉडल अपने करियर की शुरुआत की थी। aishwarya 1924 में मिस इंडिया प्रतियोगिता का हिस्सा बनी थी, जिसमें उन्हें उपविजेता चुन लिया गया था। इस प्रतियोगिता में सुष्मिता सेन प्रथम पर आई थी। तब से aishwarya rai सुष्मिता सेन से जलन की भावना रखती है। उसी साल उन्होंने मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता में भी हिस्सा लिया था। इस प्रतियोगिता में aishwarya ने मिस वर्ल्ड का खिताब अपने नाम कर लिया था। इसके बाद aishwarya को कई फिल्मों के ऑफर मिलने लगे थे। मिस वर्ल्ड aishwarya को वैसे तो उनकी करियर की शुरुआत से ही कई रिश्ते रहे हैं, लेकिन सभी ने सबसे फेमस और अनसुना रिश्ता उनका सलमान खान के साथ रहा है। नब्बे के दशक में सलमान खान और aishwarya rai की रिलेशन की खूब चर्चा हुई थी। दोनों अक्सर साथ नजर आते थे। फिल्म हम दिल दे चुके सनम के सेट पर दोनों को प्यार हो गया था। सलमान खान और aishwarya rai के बीच सब कुछ बहुत अच्छा चल रहा था। दोनों तकरीबन दो साल तक एक दूसरे के साथ रिश्ते में रह चुके थे, लेकिन फिर अचानक दोनों का ब्रेकअप हो गया। नवंबर 2001 में सलमान खान aishwarya rai के घर पहुंचे। सलमान खान ने ऐश के फ्लैट की खिड़की के शीशे और फर्नीचर तोड़ दिए थे। पुलिस ने जब इस बात की पुष्टि की थी तो aishwarya के पिता ने सलमान खान के खिलाफ 27 दिसंबर को शिकायत दर्ज कर दी थी। कुछ न कहो फिल्म की शूटिंग के दौरान अपनी कार से टक्कर मारकर aishwarya की कार को तोड़ भी डाला था। सलमान ने अपने एक इंटरव्यू में सलमान खान ने इन दोनों की घटनाओं को स्वीकार भी किया है। वहीं सलमान खान aishwarya के साथ मारपीट भी करते थे। ये बातें अफवाह की तरह ज्यादा फैलने लग गई थी। जब एक अवार्ड शो कार्यक्रम में aishwarya हाथों में प्लास्टर लगाए हुए और आंखों को काले चश्मे से ढके हुए पहुंची थी, तब लोग सोच में पड़ गए। लेकिन aishwarya ने यह कहा कि वह गिर पड़ी थी, जिससे उनको चोट लग गई थी। ब्रेकअप के बाद aishwarya ने एक इंटरव्यू में कहा था कि ब्रेकअप के बाद सलमान खान मुझे फोन करके बकवास किया करते थे। वह शक करते थे कि मेरा किसी को एक्टर के साथ चक्कर चल रहा है। कई बार तो ऐसा भी हुआ जब सलमान खान ने मेरे साथ फिजिकल हुए और मुझे मारा भी था। सलमान खान ने उन्हें चोट पहुंचाई है, जिसकी वजह से उनका रिश्ता टूट गया। सलमान खान ब्रेकअप को स्वीकार नहीं कर रहे थे, इसीलिए वह उनका पीछा कर रहे थे। सलमान खान से ब्रेकअप के बाद aishwarya rai का नाम विवेक ओबरॉय से भी जुड़ा था, लेकिन दोनों का रिश्ता ज्यादा समय तक नहीं चल पाया। हम इस बात की पुष्टि नहीं करते हैं। फिलहाल अभिषेक बच्चन और अभिनेत्री aishwarya rai बॉलीवुड इंडस्ट्री के सबसे मशहूर कपल है। दोनों साथ में धूम फिल्म में नजर आए। इसके बाद दोनों ने एक दूसरे को डेट करना शुरू कर दिया।